अब जब आपनाईए फिश पकोड़ी इह इस देली मैं एक किलो फिश है जरी मैं पीसेच कट ली ते एस नू फिश नू पहला नमक थोड़ा जेना दिखो नमक पाके ते अद्रक लसंदा पेस्ट पाके लसंजादा अद्रक कट ते नाल नेंबूदा थोड़ा अपारास पाक इस फिश नू अपा थोड़ा जा मिक्स करके रखत मांगे पंसात मिंट आमे लैमन जूस पाता अलस नद्रक दा पेस्ट पाया और नमक पाया इस दे नाल जे फिश दी समेल ने हो दिएगी बिल्कुल भी ए दिखो मूने मिक्स करके रखत मांगे उस तो बाद इस दे विच आपा सिंपल मसाले जेडे हुंदे ने हल्दी नमक मिर्च जे गर्म मसाला थोड़ा जे ना ते एह दिखो मैं हल्दी पाती क्योंकि पकोड़े बनाली थोड़े जे क्रारी करने पेंदे ने मिर्च पाती ते इस दे नाली आपा इस दे विच गर्म मसाला पाता ब॥ुद अज़ना नाल उस्तों बाद तो काली मेच थोड़ी चिर चिर नाला मेच पी betting हम केंदेब ते हमाहाद खेए यह दोनों सीज्ञा में इस दे नाली मेक्स कर लेंगाने ते उस्तों बाद इस दे विछ आपा एहे चाठ मसाला पाये तांके ही थोड़ी जे चाठ मसाली नाल भी बदिया करारी जी हो जान। एसे विछ पैस घल भ्तियो करल भी आपापु नाली में करन नाले घरपारी को घचक्रिणे अलभी नालाश पैसे दे विछ तो पॉल्चा हाजन सीज्द टिन्य जी तरप सेथाफ से भी आकशन सीज्द दे ने छे स्पून और चार स्पून और अस्तो बाद पानी जा थोड़ा जा छिट्टा मार की इसनो मिक्स कर ले ले यह मैं मिक्स कर ले ते ओल अप गर्म रख ले इस ते विच आप इसनो डस्क मिन्ट रख के उस तो बाद अपकोड़ी बनाने शुरू कर ते अब मैं की गर्म होना चेहीं दै तेल जो भी है ते तुसी शरों दे टेल चबी बना सकते हो और बोल्ट किसे चपी बना सकते हो ए पहला यखिली पहला एक वर्ड़ी कर देन दवारा फेर यह तुलेने दीप फ्रै है यही जिमेद एक के चाहां नुप हर य कर दीप पॉन्वेले गैस थोड़ा स्लो कर लो तांके एकदम हो नहीं ते उस्तो बाद चेहे तुसी तेज कर लो ये पॉकोड़े बड़े स्वाद बन देने फेश ते और खांच बहुत ज़्यादा अच्छे हुन देने सेहत लीवी फेश अच्छी हुन दी है आहुन देखो तुसी पॉकोड़े बन के त्यार ने इसे तरह मैतार ले सारे ताल के देखो ये पॉकोड़े बड़े स्वाद बने ने और बहुत ही ज़्यादा अच्छे ने ये तुसी हरी चटनी दे नाल मूली दे नाल कद्दुकस करीवी उस सर्गा चीजा दे नाल तुसी जा तुसी टमैटो सॉस लेलो उस दे नाल खा सकते हुन आपने